मुझे कभी विज्ञान विरुद्ध बातें करते देखना, मुझे कभी ऐसी बातें करते देखना जिनको विज्ञान कभी स्वीकार नहीं करेगा, जिन पर विज्ञान हंस देगा, तुरंत समझ लेना कि माया मुझ पर भी छा गई। समझ रहे हो? माया का और मैं का बड़ा गहरा नाता होता है। हम कितनी बार कहते हैं ना, या मासा माया, जो है नहीं उसको ही माया बोलते हैं। पहला भ्रम तो दुनिया का मैं ही है। जब कभी तुम पाओ कि मैं, माने ये जो व्यक्ति बैठा है प्रशांत तुम्हारे सामने, ये सत्य से ज़्यादा मैं को अहमियत दे रहा है, समझ लेना कि ये माया का ग्रास बन चुका है। माया माने ही मैं, क्योंकि माया उसी को सच्चा जनवा देती है ना जो है ही नहीं। पहला भ्रम क्या है दुनिया का? कि मैं हूं। अहम क्या बोलता है? अहम का मौलिक दावा क्या होता है? मैं हूं। और सारा अध्यात्म यही जानने के लिए है कि जिसको मैं समझता है कि वो है, वो वास्तव में यूं ही कोई नकली हल्की फुल्की बाहरी कूड़ा कचरा चीज़ है, उसके अस्तित्व का दावा करना ही लाभदायक नहीं है बिल्कुल। तो जिसका इस मैं में जितना यकीन आने लग जाए, समझ लेना कि वो व्यक्ति उतना ज़्यादा माया का शिकार हो चुका है। अब कैसे पता चले कि किसी का मैं में यकीन हो गया है? कोई बोलना शुरू कर दे, मैं एक नूतन धर्म प्रतिपादित करने जा रहा हूँ, अतीत के जितने धर्म थे वो सब कचरा थे, आज मैं एक नया धर्म लेके आया हूँ तुम्हारे लिए, है ना। गया गया। देखो, पुराने धर्म की धारा में कुछ अशुद्धियां प्रविष्ट हो गई हैं, तुम उनको साफ करने की बात करो, बिल्कुल अलग बात होती है। वो काम बहुत सारे सुधारकों ने करा है, वो काम बहुत सारे ऋषियों ने, संतों ने करा है, गुरुओं ने करा है। उन्होंने सनातन धर्म में जो प्रदूषक तत्व, अशुद्धियां आ गई थी, उनको बार-बार साफ किया, जो कि बिल्कुल सही बात है। गंगा की धारा, मैं कई बार कह चुका हूँ, चलती है गंगोत्री से, बिल्कुल निर्मल होती है, और जैसे जैसे आदमी के संपर्क में आती जाती है, वो कैसी होती जाती है? दूषित होती जाती है ना। धर्म बिल्कुल ऐसा ही होता है, वो ऊपर से चलता है महादेव की जटाओं से, शिव ही धर्म के स्रोत है ना, तो वहाँ से चलता है। जब वहाँ से चलता है तो कैसा होता है? बिल्कुल निर्मल होता है। लेकिन चलता वहाँ से आ किसके पास जाता है? आ जाता है हमारे तुम्हारे पास। हम लोग तो भाई निर्मल है नहीं, हमारे संपर्क में तो जो भी चीज़ आती है वो कैसी हो जाती है? दूषित ही हो जाती है ना। तुम हवा अंदर लेते हो और हवा जब बाहर निकालते हो तो जो हवा तुम बाहर फेंकते हो अपने नथनों से, वो हवा वही नहीं होती जो तुमने भीतर ली थी।
उसमें क्या कम हो गया होता है थोड़ा, और क्या तुमने बढ़ा दी होती हैं? कई तरह की गैसें, कार्बन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये सब तुमने बढ़ा दिए होते हैं उसमें। हमारे तो संपर्क में कमल भी आए तो मल हो जाए, हम ऐसे हैं। कोई चीज़ बता दो जो हम छुएं और गंदी ना होती हो। तो धर्म को भी हमने छुआ तो हमने गंदा किया। मैं अगर अपनी बात भी करूं तो क्या उचित है कि मैं अपनी बात किस तरह से करूं? मैं कहूं मैं वो हूं जिसके स्पर्श से धर्म गंदा हो गया। इसके उलट अगर मैं कहना शुरू कर दूं कि धर्म गंदी चीज़ है इसीलिए उसको छोड़ दो, मैं नया अवतार उतरा हूं शिव का, मैं तुम्हें नया ही धर्म बताऊंगा कुछ, पुरानी किताबें मत पढ़ो, ध्यान मत दो, तो समझ लेना कि अब गड़बड़ हो गई है, बहुत गड़बड़ हो गई है। सनातन धर्म प्रमुख रूप से वैदिक है। कोई दिन ऐसा हो ना, प्रार्थना है मेरी, जब मैं तुमसे कहने लग जाऊं कि छोड़ो तुम वेदांत को और उपनिषदों को, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें कोई निहायत ही नई बात बताने जा रहा हूं, उस दिन सामने से मेरे उठ के चल देना। और यही कसौटी मैं चाहता हूं तुम उपयोग करो कसने के लिए सब धर्म गुरुओं को। उनसे पूछो, वेद कहाँ है तुम्हारी बातचीत में, वेदांत कहाँ है? तुम अपना ही नया नया फुग्गा फुला रहे हो, ये तुम क्या बातें कर रहे हो? प्रमाण क्या है इन बातों का? जैसे ही तुम कहोगे प्रमाण क्या है इन बातों का, वो तुरंत क्या बोलते हैं, मैं प्रमाण हूं ना, मुझे हुआ था अनुभव, मैं फलाने पहाड़ पे चढ़ा था, वहां मुझे अनुभव हुआ था, मैं प्रमाण हूं। तो साहब ऐसे प्रमाणों को आप स्वीकार ना करें। जिस प्रमाण का आपको न दर्शन हो सकता न अनुभव हो सकता, और जो प्रमाण मन के मूलभूत सिद्धांतों के खिलाफ जाते हों, उनको आप सिर्फ इसलिए नहीं मान लीजिएगा क्योंकि आपके सामने कोई अपने दबदबे वाली आवाज़ में और रुतबेदार हम्म, वस्त्र आदि परिधानों में कुछ बहुत ऊंचे दावे कर रहा है। नहीं, मान मत लीजिएगा, दब मत जाइएगा। असल में जो लोग ऐसे दावे करते हैं उनके दावों की विश्वसनीयता घटकर आधी रह जाए अगर उन्होंने जो चोंगा डाल रखा है ज़बरदस्त, वो चोंगा ही उतार दिया जाए। आप एक बार कल्पना करके देख लीजिए, वो जो चोगा है ना, वो महीनों की मेहनत के बाद तैयार हो जाता है। बड़ा महंगा चोगा, लाखों में एक चोगा वैसा बनता है।
वो चोगा बिल्कुल इसी हिसाब से, इसी चतुर गणना के साथ बनाया जाता है कि उस चोगे से सामने जो लोग बैठे हैं वो कितने प्रभावित हो जाएंगे, उन पर कितना दबदबा बैठ जाएगा। चोगा हटा दीजिए, माला हटा दीजिए, नाम के साथ जो बड़े बड़े आभूषण विशेषण लगे हैं वो हटा दीजिए, दाढ़ी हटा दीजिए, और अतीत के बारे में उन्होंने अपनी जो ज़बरदस्त रोमांचकारी दैवीय कहानियाँ उड़ा रखी हैं वो कहानियाँ उड़ा दीजिए। उसके बाद बताइए उनकी बातों का आप ज़रा भी यकीन करेंगे क्या? करेंगे? मुझे भी कभी देखना ना कि मैं तुम पर अपना प्रभाव या प्रभुत्व जमाने के लिए इस तरीके के काम कर रहा हूँ कि हाथों में अंगूठियाँ धारण करके आ गया और बने लग गया, ये देखो ये ये हाथी वाली अंगूठी है, ये मैंने धारण करी है तो इससे मुझ में हाथी का बल आ गया है, ये ऊँट वाली अंगूठी है, इसके कारण मैं तुमसे बहुत ऊंचा हो गया हूँ, ये सांप वाली अंगूठी है, इसके कारण मैं उड़ने लग जाता हूँ, हवाई सांप है मेरे इधर उधर, उन टकराना नहीं मुझसे, डसवा दूंगा। ये बिल्ली वाली अंगूठी है, इसके कारण मैं जहाँ जाऊँ वहाँ कूद जाता हूँ, तुम्हारे घर घुस के दूध पी जाऊँगा। हम्म और ये गधे वाली अंगूठी है, इसको पहनने के कारण मैं रेंकता हुआ हूँ तो दिन रात बोलता ही रहता हूँ, बोलता ही रहता हूँ। ये सब करना शुरू कर दूँ, यहाँ पे ज़बरदस्त मालाएं धारण कर दूँ, कहीं ये देखो ये विदेशी माला है, ये मैं फलाने पहाड़ पर गया था स्विट्ज़रलैंड के, वहाँ उसमें ज़बरदस्त किस्म के कुछ फल लगते हैं और उन फलों में ये ताकत होती है कि वो फल अगर तुम शनि ग्रह को दिखा दो तो उस पर वर्षा होनी शुरू हो जाएगी, सूरज को दिखा दो तो सूरज पे कोहरा छा जाएगा। इस फल में ये ताकत है कि असली नकली का अंतर कर सकता है ये फल। हम्म अब जैसे ये सामने बैठा हुआ है मेरे, मुस्कुरा रहा है, मैं फल से ऐसे ऐसे करूं और अगर ये इसके भीतर कुछ दोषपूर्ण विचार होगा तो फल दाईं तरफ को लुढ़क जाएगा। और इधर ये बैठा हुआ है, ये बहुत ध्यान से सुन रहा है, इसकी ओर करूं और इसके मन में बस इस वक्त ध्यान ही ध्यान होगा तो फल दूसरी तरफ को लुढ़क जाएगा। मैं इस तरीके की बातें तुम पर हवा हवाई छोड़नी शुरू कर दूं तो तुम कहना आचार्य जी जा रहे हैं और फिर नहीं मिलेंगे। ये भी मत कहना कि सी you again, बस चले ही जाना। समझ में आ रही है बात? तुमसे ज़मीनी बात जब तक कर रहा हूँ, तुमसे तुम्हारी ज़िंदगी की बात जब तक कर रहा हूँ, जब तक कुछ ऐसा कह रहा हूँ जो व्यवहारिक जीवन में तुम्हारे काम आएगा, तब तक तो समझ लेना कि ये आदमी होश में है। और जिस दिन इस आदमी ने अपने मुंह मियाँ मिट्ठू करना शुरू कर दिया, और अपने मुंह मियाँ मिट्ठू भी खास तौर पर झूठी बातों पर, ऐसी बातें जिनमें तथ्य भी शामिल ना हो, उस दिन मुझसे दुआ सलाम भी मत करना, बस दूर भाग जाना।